नमस्कार दोस्तों, ten factors which are important in your property purchase decision वो लेकर आया हूँ। बहुत बेहतरीन टेम्पलेट देने वाला हूँ, through out the country applicable है। सिंप्लिसिटी के लिए हम सबको इक्वल वेटेज दे देंगे। हालांकि जब मैं अपने रिव्यूज़ करता हूं तो मैं इसका एक कॉम्प्लिकेटेड वर्जन बनाया हुआ है जो मैं अभी इस वीडियो में नहीं बताऊंगा, because her factor का वेटेज डिफरेंट होना चाहिए। उसमें मैं थोड़े हिंट्स दूंगा। दस फैक्टर हैं, आप हर एक को दस नंबर दे सकते हैं, तो दस इंटू दस is hundred, तो टोटल मार्क्स आप उसमें से दे सकते हैं। <coughs> मैं इसके जो property रिव्यूज़ करूँगा अपने सब्सक्राइबर्स के लिए, प्लैटिनम मेंबर्स के लिए होंगे, क्योंकि वो प्राइस सेंसिटिव हो जाता है मामला, तो वो हंड्रेड में से होगा। तो टॉपिक क्या है, वो टेन चीज़ें हैं जो आपको इंपॉर्टेंस आज के दिन अगर property लेनी है तो सबसे पहला coming for you is brand. जिस चीज़ को आप ले रहे हो उसकी ब्रांड क्या है। तो भाई अगर दस में से नंबर देने हैं तो एग्जाम्पल अगर लिस्टेड प्लेयर है तो भाई उसके नंबर ज़्यादा ही होंगे, डिपेंडिंग ऑन उसका कितना हुआ है, नौ दस तक नंबर दे सकते हो। लिस्टेड प्लेयर नहीं है, उससे कम है लेकिन नोन है, तो आप अपने हिसाब से सात आठ। मैं मेरा अपना एक फार्मूला है, मेरी वेटेजेस भी अलग हैं, पर मैं वो नहीं डिस्क्लोज कर रहा, कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा और बहुत मैथमेटिकल हो जाएगा, ऑडियंस समझेगा नहीं, ठीक है। लेकिन मैं आप लोगों के लिए एक सिंपलिस्टिक ला रहा हूँ। एक सिंपलिस्टिक जब आप समझ लेंगे तो आपको डिसीजन मेकिंग आसान हो जाएगी। जब आप ये गाड़ी उठा के अलग अलग प्रोडक्ट घूमते हैं, तो आज मैं वो टेम्पलेट देने वाला हूँ, अपनी वाइफ और आप दोनों मिलके अपने नंबर दे सकते हैं, उस तरह मैं हेल्प कर रहा हूँ उसमें। तो brand is the first thing आज के दिन which is very important, कि वो प्लेयर कौन है, बिल्डर कौन है, उसकी ब्रांड क्या है। That is first thing. Second thing is location, that we all know in real estate, कि उसकी लोकेशन, शहर की लोकेशन is important, कि शहर कौन सा चूज़ किया, शहर के अंदर कौन सी लोकेशन है, एस्टैब्लिश लोकेशन है या वो लोकेशन कल को बहुत एस्टैब्लिश्ड हो जाएगी, एस्टैब्लिश से बड़ी हो जाएगी, या वो सेकंड थर्ड लेवल की लोकेशन है बट आपके काम की है, तो वो आपको लोकेशन देना है। तीसरी चीज़ इंपॉर्टेंट, जो लोग बिल्कुल भी इसको वैल्यू नहीं देते, बट मेरी इसकी थर्ड नंबर पे वैल्यू है। सब चीज़ जा रही है, ऐसा नहीं है कि जो थर्ड पे उसकी वैल्यू किसी से कम है, एक ऑर्डर की तरह जा रहा हूँ सिलसिलेवार, ठीक है। तो site layout, site layout project का शेप क्या है, रेक्टेंगुलर है, स्क्वायर है, क्वाड्रिलेटरल है, या जली हुई ब्रेड की तरह आड़ा टेढ़ा आड़ा टेढ़ा टाइप है, या उसका कुछ प्रोग्राम ही नहीं पता। साइट लेआउट कैसी है वो इंपॉर्टेंट है, आसपास उससे क्या टचिंग है, इमीडिएट प्रोजेक्ट से क्या टचिंग है, वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। साइट लेआउट is important. उसके बाद चौथी चीज़ आता है डेंसिटी क्या है प्रोजेक्ट की, this is very important. भाई कितने फ्लैट पर एकड़ में है, कितनी यूनिट्स पर एकड़ में, otherwise you will never be able to compare.
ये जो आप टेम्पलेट <coughs> दे रहा हूँ, इस पे 10 प्रोजेक्ट लेके उनके आप आंसर्स लिख के कंपेयर कर सकते हो। जैसे गाड़ियों को कंपेयर नहीं करते कि भाई कितनी पावर है, कितना टॉर्क है, क्या केपीएल है, कैसे मतलब उसमें सीटिंग कैपेसिटी है, सेफ्टी के फीचर्स क्या हैं, गाड़ियों को कंपेयर किया जाता है। मोबाइल को भी किया जाता है इसी तरह कि भाई उसमें कितनी आपका रैम है, मेमोरी कितनी है, मेगापिक्सल कितना है, क्या साइज़ है, स्क्रीन साइज़, ऐसे 10 पैरामीटर। तो वही realestate के ला रहा हूँ मैं आपके लिए। तो सबसे पहले बताया मैंने brand, second is location, third is site layout, fourth is density, fifth is जो आप यूनिट खरीद रहे हैं, जो आप एक यूनिट खरीद रहे हैं उसका लेआउट कैसा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि उसमें धूप आ रही है, कॉर्नर की है, बीच की है, तीन तरफ से खुली है या एक ही तरफ से खुली है, दो तरफ से। भाई जैसे बिल्डर फ्लोर होगा तो, तो लेफ्ट राइट से पीछे खुला है, नहीं खुला है, आगे से तो खुला ही होगा। तो वो सब इज़ इम्पॉर्टेंट कि वो कैसे, उसका बाथरूम किस तरफ है। <coughs> There is something called efficiency of layout, इस पर भी मैंने वीडियो बनाए हुए हैं प्लेटिनम मेंबर्स के लिए, आप प्लेटिनम मेंबरशिप भी ले सकते हैं अगर चीज़ों को ज़्यादा गहरे लेवल पे आपको समझना है, ठीक है। तो यूनिट लेआउट में एक एफिशिएंसी ऑफ लेआउट है कि हर स्क्वायर फीट में वो स्पेस यूज़ हो रहा है, या तो कोई फर्नीचर रखा जा रहा है या वो लिंकअप कर रहा है बाकी चीज़ों को, ऐसे ही डिज़ाइन में खड़ा नहीं हो गया कि भाई मतलब गैलरी गैलरी छाप रखी है, ठीक है, और उसमें स्पेस लूज हो रखा है, वो नहीं है। बहुत मैंने देखा है बिल्डर्स का 40 से 80 स्क्वायर फीट ऐसे ही वेस्ट कर देते हैं just because they couldn't design it better. Some in cases 100 square feet तक लॉस हो जाता है ज़बरदस्ती का। तो that is very important because every square feet is being paid for, ठीक है। यूनिट लेआउट, उसके बाद प्रोजेक्ट में एमेनिटीज़ क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि भाई what kind of stuff you are getting, भाई क्लब हाउस कैसा है, सारी एमेनिटीज़ कैसी हैं। उसके बाद टाइप ऑफ कंस्ट्रक्शन कौन सी है, भाई माइवन कंस्ट्रक्शन है, नॉन माइवन कंस्ट्रक्शन है, किस तरह की है, पुरानी है, अच्छी है, ए ए सी ब्लॉक्स वाले, ए सी सी ब्लॉक्स वाली है, ठीक है, किस तरह की है, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। फिर आ जाता अगला आठवां पॉइंट आ जाता है पेमेंट प्लान क्या है, कि जो आपको चीज़ मिल रही है वो कितनी ईज़ ऑफ बाइंग की है, ठीक है, कि क्या आप कंफर्टेबल हैं उसके पेमेंट प्लान से। कई बार क्या होता है पेमेंट प्लान ऐसा होता है सब कुछ समझ में आ गया पर वो पैसे जैसे मांगे जा रहे हैं आप दे नहीं सकते। समटाइम्स पैसे जैसे मांगे जा रहे हैं, you can, it is so easy for you, plan ऐसा है कि आप कहते हो यार ये ले लेता हूँ मैं, क्योंकि I can actually buy. Sometimes it comes down to payment plan only. That's why you realize today's जो मार्केटिंग चल रही है it is really focused on payment plan because it is about ease of buying. जो देखो जिसके पास बैंक में पूरा पैसा है वो तो बाकी चीज़ों पे पूरे नखरे करेगा कि ये ठीक नहीं वो ठीक नहीं, पर पेमेंट प्लान में क्या होता है कई बार कि आप वो चीज़ खरीद ही नहीं सकते और ये खरीद सकते हो, और कुछ ना खरीदने से कुछ खरीदना बेटर है तेज़ी के मार्केट में। तो देन पीपल पेमेंट प्लान में खींचे चले आते हैं। एंड ये पेमेंट प्लान अब आज के दिन from the builder side has become the big, because sometimes what happens they can't control the site layout. जो लैंड मिली वैसे दिख रहा है, अब उस साइट लेआउट में जितनी डेंसिटी वो पूरी चूस सकते हैं, एफ ए आर जितना मिलता है वो पूरी डेंसिटी निकालेंगे, कुछ नहीं कर सकते। उनने साइट खरीदी तो लोकेशन का कुछ नहीं कर सकता बिल्डर। बिल्डर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो, जैसी उसकी ब्रांड है भाई उसकी ब्रांड है, वो उसका कुछ नहीं कर सकता, ठीक है। एम्यूनिटीज़ भी जितनी दे सकता है उस प्रोजेक्ट में वो उतनी दे सकता है, उससे ज़्यादा कम नहीं करेगा, उसको अपना पैसे के साथ देना पड़ेगा। तो ओनली थिंग जो बिल्डर के हाथ में है, जो वो जिसको मार्केटिंग के लिए सबसे ज़्यादा यूज़ कर सकता है, is the payment plan. So that's why payment plan is assuming a lot of importance, ठीक है। So this is something which I wanted to bring out, ठीक है। नाइन्थ पॉइंट इज, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको क्लासिस्ट वे में मत लेना, प्रैग्मेटिक लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। उस प्रोजेक्ट में जेंट्री कौन सी रहेगी, इन्वेस्टर ही उठा रहा है क्या सारा प्रोजेक्ट? तो भाई फिर तो किराएदार के अलग तरह के लोग आएंगे। एंड यूज़र को एंड यूज़र वाले में ज़्यादा जाना चाहिए। कई प्रोजेक्ट सिर्फ हवाबाजी वाले हैं, जैसे ग्रेटर नोएडा पूरा शहर ही हवाबाजी का बस गया, सब इन्वेस्टर ही आ गया वहाँ पे और पिटे पड़े हैं किराए। और जिस इंसान ने वो बड़ा है बड़ा है करके लिया था, तो अब जो class, social class, economic status वो बिलोंग करता था, कुछ अलग इकोनॉमिक स्टेटस वाले वहाँ के रह रहे हैं बिकॉज ऑफ द शहर की story didn't work out. It's a fact. आप ये वाला पॉइंट से आइडेंटिफाई करते हैं तो I really want in comment section point number nine agreed. मैं बाकियों पे तो कुछ पूछ ही नहीं रहा आपसे, एग्रीड नो एग्री मैंने बताया, पर पॉइंट नंबर नाइन जो है कि जेंट्री कौन रहेगी वो आपको सोचना है, बिकॉज देन वही आपको बेसमेंट में टकराएंगे कार पार्किंग में, वही आपको क्लब हाउस में टकराएंगे, वही आपको जॉगिंग करते टकराएंगे, वॉक करते लिफ्ट में वही लोग टकराएंगे, लॉबी में वही टकराएंगे, उन्हीं के साथ रहना है, वही आर डब्ल्यू ए के अंदर होंगे और वही लोग पैसे देने मेंटेनेंस के नहीं देने, किस सोशल स्टेटस मेंटल माइंडसेट के लोग रहते हैं, वो ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है ये। अगर यंगस्टर घुस गया एक ऐसी सोसाइटी में जहाँ सिर्फ अंकल जी आंटी जी रहते हैं, तो भाई फिर he may not feel that comfortable. उसको शायद जो चीज़ें चाहिए वो उन लोगों को नहीं चाहिए, सिंस उनको नहीं चाहिए एंड वही आर डब्ल्यू में बैठे हैं, तो फिर ये वाला पॉइंट कोई सोचता नहीं है। मैं जब रिव्यू करता हूँ मैं ज़रूर सोचता हूँ एंड आई से कि ये इस वाली इसके लिए ठीक है, ये वाली इनके लिए ठीक है, वो वाली उनके लिए ठीक है, एंड आजकल प्रोडक्ट्स बन भी ऐसे रहे, ठीक है। तो ये बिकॉज होता क्या है, your status is here and it is likely to be here, and you buy a property at this status or maybe slightly lower. So when your status becomes this, then you can't stay in this society. ये लाइफ की सच्चाई है, फिर फिर बेचते फिरोगे every, and you will end up paying GST, registration cost, बेचने के लिए ब्रोकरेज कॉस्ट। घर आज के दिन ऐसा नहीं होगा कि ओ गलती होगी ले लिया, छी छी अच्छा नहीं लगा बेच के दोबारा ले लिया, ऐसे नहीं है। उसकी फिक्स्ड कॉस्ट बहुत है। It is like buying a jewellery. अब गोल्ड पचास हज़ार का है, हो सकता है साठ हज़ार का गोल्ड हो जाए, लेकिन आपने तो मेकिंग चार्जेस दे दिए, जीएसटी दे दिया, सब दे दिया, आपको तो पड़ा ही वो बासठ तिरसठ हज़ार रुपये का। फिर आपने कहा ओहो ये तो छी छी हो गया, भाई साहब चेंज कर दो। अब चेंज करने जाओगे तो पचास हज़ार के गोल्ड के हिसाब से बदली होगा, और अगर पचपन हज़ार भी गोल्ड हो गया तो भी आपको नुकसान है क्योंकि आपको तिरसठ का पड़ा था। तो ये चीज़ लोगों को बहुत ध्यान देनी है। This is Gentry of a project. <coughs> And last but not the least, one thing which I learned in Gujarat, price. भाव भगवान छे। सब कुछ सुन लिया, सब कुछ देख लिया, लेकिन finally price will decide and it is the maximum weightage. You have to buy something which is value for money, you have to buy something which is a good project at a good price. Steel price तेजी के मार्केट में नहीं मिलेगा। स्टील प्राइस वाली चीज़ को लगेगी उसमें हंड्रेड परसेंट कांड होंगे। ज़रूरी नहीं है कि जो चीज़ महंगी मिल रही है वो भी अच्छी है या वैल्यू फॉर मनी है, नहीं है। Corollary is not true. But जो चीज़ सस्ती के हिसाब से आपको लग रही है उसके अंदर there are certain sure things जो आप मिस आउट कर रहे हो, जो मैं टेम्पलेट दे रहा हूँ। There is something amiss, it should strike you कि यार ये ऐसे कैसे हो सकता है, ऐसे कैसे। वो आपको बार बार स्ट्राइक करना चाहिए, वो स्ट्राइक नहीं कर रहा आपको कि यार ये बत्तीस हज़ार रुपये का प्लॉट मिल रहा है तो ये कैसे मिल रहा है, मतलब यहाँ तो रेट इतना है, भाई उसका रेरा नहीं है, रेरा अप्लाइड है, वो रेरा रजिस्टर्ड मतलब सर्टिफिकेट नहीं है, रेरा में एप्लीकेशन रजिस्टर्ड है, तो रेरा रजिस्टर्ड लिख देते हैं, सर्टिफिकेट नहीं लिखते, कांड है उनके, वो टाइटल क्लियर नहीं है उनका, आपका पैसा डूब सकता है। सो, कभी भी इन्वेस्टमेंट में ये कहावत याद रखना, when something is too good to be true it is not true. I again repeat for benefit of all, if something sounds too good to be true it is not true. तो ये चीज़ हमेशा बॉटम लाइन लेके चलना। I hope ये प्यारी सी टेम्पलेट आपको मदद करेगी। मैं इसी टेम्पलेट को यूज़ करके रिव्यूज़ करूँगा, आप भी <coughs> अपने प्राइवेट कर सकते हैं। उसमें मैं बताऊँगा कि कितने मार्क्स में ब्लाइंड बाय है, कितने वाले रेंज में गुड बाय है, कितने वाले रेंज में कैन बाय है कि खरीद सकते हैं, और कितने से नीचे अगर नंबर है तो डोंट बाय। बहुत सरल कर दूंगा मैं, साइंटिफिक, ऐसे ही नहीं ये कैसा है अच्छा है, कैसे अच्छा है भाई, टेम्पलेट बताई ना सारी, सबको नंबर दिए ना, सबको नंबर दिए। एंड वो प्राइस भी तो बहुत चीज़ है। अगर मान लो ब्रांड ठीक ठाक ही है, लोकेशन ठीक ठाक है, एमेनिटीज़ ठीक ठाक है, कंस्ट्रक्शन ए सी ब्लॉक वाला है, माइवन नहीं है, कुछ और है, कुछ और है, कुछ और है, नंबर नॉर्मल नॉर्मल आ रहे हैं, पर प्राइस बहुत बढ़िया है। अब वो मैं तो जो एल्गोरिदम लगा रखा है उसमें वेटेजेस मेरी अलग तरह से हैं, वो कॉम्प्लिकेटेड है, मैं नहीं कंफ्यूज करूँगा, ठीक है। प्लेटिनम मेंबर्स को मैं सिखाऊंगा और वो दूंगा उनको टेम्पलेट एक्सेल पे कि कैसे करना है, ठीक है। पर नॉर्मल ऑडियंस को भी मैं नहीं कंफ्यूज करना चाहता, ठीक है। तो वो आपको पता चलेगा कि किस प्रोजेक्ट में किस चीज़ में कौन सी चीज़ को वेटेज है, because that जब मैं पेड कंसल्टेशन करता हूँ, when I charge money and वो चलती है, तो मैं पहले जो क्लाइंट आगे बैठा है उसकी वेटेजेस उससे डिसाइड करता हूँ। कईयों के लिए लोकेशन वेटेज ब्रांड बहुत ज़्यादा है, कईयों के लिए अमेनिटीज़ ज़्यादा है, तो वो ट्वीक कर लेता हूँ मैं कि भाई ऐसे आजकल तो कंप्यूटर पे सब कर सकते हो ना आप, चल तेरे लिए। कई लोग बहुत प्राइस सेंसिटिव होते हैं कि उनके लिए प्राइस ही सब कुछ है, भाई I will compromise on location, मुझे ब्रांड का भी कोई लेना देना नहीं, मेरे पास तो पैसे इतने हैं और मेरे को थ्री बी एच के चाहिए चाहिए, क्योंकि मेरी एक मम्मी पापा रहेंगे एक में, एक में मेरी बीवी रहेगी, एक में बच्चे रहेंगे, तो भाई और मेरे पास इतने पैसे हैं। तो अब उसके लिए सबसे बड़ी चीज़ क्या होगी, वेटेज, प्राइस, ठीक है। तो ये एक आर्ट है, इट इज़ एन आर्ट. जैसे खाना बनाते हैं ना, भी नमक कितना डालना है सब्जी में, वो कितना डालना है, ये कितना, वो आर्ट है ना एक, मतलब ये लिखा रहता है कि डेढ़ ग्राम दो ग्राम ऐसे भी कर सकते हो, पर वो जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करते हो उस आर्ट को आप मास्टर आर्टिस्ट बन जाते हो। हालांकि मैंने वो टेम्पलेट में वो लिखा हुआ है डेढ़ ग्राम नमक और ढाई ग्राम मिर्ची, और उस टेम्पलेट को पढ़कर आप कर सकते हो ट्वीक, तो आप उस लेवल पे जा सकते हो। दैट्स वाई ऐसे कि अगर आप realestate में कुछ करना चाहते हैं, अच्छा तनख्वाह वनख्वाह पैसा कुछ कमा सकते हैं, तो रियल वो आप ज्वाइन करो प्लैटिनम मेंबरशिप, ठीक है। तो इस वीडियो को आप शेयर करना लोगों के साथ, एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया रिक्वेस्ट है कर दो, and please like the video, morale बढ़ता है। ये टेम्पलेट एक एक तरीके से दिया है आपको, नोट कर लो दस चीज़ें और हर एक को अब इस बेसिस पे कंपेयर करो, और अपनी तरफ से everybody is wise enough to give marks, and that have they don't have to be in absolute. Your seventy can be excellent, but then it is all relative when you compare. तो जब आप नंबर दोगे अपने आप ही देने लग जाओगे। ब्रोशर देखोगे, यार इसका लेआउट ठीक लग रहा है, इसको नंबर ज़्यादा इसको कम, यार ये ब्रांड अच्छी है इसको नंबर ज़्यादा इसको कम, यार ये तो लोकेशन अच्छी ज़्यादा लग रही है इसकी तो साठ मीटर रोड पे है, नब्बे पे इसको नंबर ज़्यादा दे दिए, इसकी यहाँ है, इसकी ये, ऐसे ऐसे करके आप देना शुरू करो। उसके बाद जब मैं वेबिनार्स में थोड़ा सिखाऊंगा समझाऊंगा तो वो रिफाइन होता चला जाएगा। लेकिन एक टेम्पलेट तो लेके घूम रहे हो ऐसे, मतलब आपको मैप तो दे रहा हूँ, अभी आपको जाना किधर है पता नहीं, मैप भी नहीं है आपके पास, तो कहाँ पहुँचोगे? या कहीं जाना है कुछ अच्छा चाहिए भाई साहब, भाई आपका अच्छे की डेफिनेशन क्या है वो आप डिसाइड करो ना। आपके अच्छे की डेफिनेशन सबकी डिफरेंट है, सबको बेस्ट चाहिए, पर बेस्ट क्या? बेस्ट प्राइस में, बेस्ट एम्यूनिटीज़ में, बेस्ट ब्रांड में, बेस्ट लेआउट में, क्योंकि सारी चीज़ें बेस्ट नहीं मिलेंगी, क्योंकि सारी चीज़ नौ की नौ बेस्ट होगी तो भाई प्राइस मोटा होगा, फिर प्राइस बेस्ट नहीं मिलने वाला, ठीक है। तो ये दस चीज़ें जो हैं, ये दस की दस में दस की दस बेस्ट हो जाएं, ऐसे प्रोजेक्ट एग्जिस्ट नहीं करते, जैसे कोई परफेक्ट स्पाउस एग्जिस्ट नहीं करता, परफेक्ट आदमी एग्जिस्ट नहीं करता। पर ये हमारे पैरामीटर्स हैं, इसमें आपकी कौन सी वेटेज है, आपकी ओरिएंटेशन कौन सी ज़्यादा है, वो डिसाइड करेगा। आई होप मैंने समझाने में कामयाब रहा। कामयाब अगर मैं रहा तो प्लीज़ कामयाब लिख दो, पूरा लिख देना, के मत लिखना, कामयाब लिख देना तो मुझे अच्छा लगेगा। बीस तीस कामयाब दिखते हैं ना कमेंट सेक्शन में, ऐसा लगता है बीस तीस के लिए तो कामयाब रहा। Thank you very much.